आज का जो टापिक है power electronics के बारे में पढ़ेंगे power electronics को industrial electronics control के नम से जाना जाता है पावर इलेक्ट्रानिक्स एक इंजिनियरिंग ब्रांच होती है जिसमें जो इलेक्ट्रानिक्स डिवाइसेस होते हैं उनका उपयोग पावर लेबल पर किया जाता है पावर इलेक्ट्रानिक्स एक प्रकार की इंजिनियरिंग ब्रांच होती है जिसमें इलेक्ट्रानिक्स डिवाइसेस का युज पावर लेबल पर किया जाता है इसके बाद अप्लिकेशन देखते हैं इस अप्लिकेशन में फांस्ट आता है air u space second satellite और third UPS power electronics का यूज air u space में होता है satellite और UPS में होता है अब advantages देखते हैं advantages जो power electronics devices होती है उनका efficiency काफी high होता है efficiency काफी high होता है और reliability reliability भी काफी high होता है मतलब यह काफी विश्वसनी होती है और इनमें जो losses होता है काफी कम होता है बहुत ही कम मत्रा में losses होता है disadvantage देखते हैं इसमें जो disadvantage होती है large harmonic generate होती है मतलब harmonic बहुत ही ज़्यादा generate होती है और इसमें जो हता है कि power factor काफी कम होता है मतलब power factor कम कहने का मतलब power factor जो होता है हमेसे घठता रहता है power factor low रहता है और overloading capacity बहुत ही कम होती है low होती है